Good morning to all of you students. देखिए छात्रों, पिछले वीडियो में अपन ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रतिष्ठित सिद्धांत, जिसको तीन पार्ट्स में मैंने आपको बताया था। पहला बताया था निरपेक्ष लागत सिद्धांत, एडम स्मिथ का सिद्धांत था, जिसे आगे जाकर विस्तृत तरीके से डेविड रिकार्डो ने तुलनात्मक लागत अंतर सिद्धांत के माध्यम से समझा है। और तीसरा जो उसका भाग था वो था प्रतिपूरक मांग का सिद्धांत, जे एस मिल का सिद्धांत। छात्रों, आज के वीडियो में हम जो बात करने जा रहे हैं वो डेविड रिकार्डो का तुलनात्मक लागत सिद्धांत, जो निरपेक्ष लागत सिद्धांत में एक सुधार को बताता है। छात्रों, यहाँ एडम स्मिथ द्वारा प्रतिपादित लागतों में निरपेक्ष अंतर सिद्धांत की पूर्णता से असंतुष्ट होकर डेविड रिकार्डो ने तुलनात्मक लागत सिद्धांत प्रतिपादित किया। डेविड रिकार्डो ने 1817 में अपनी पुस्तक the political of the principle of political economy and taxation, David Ricardo की पुस्तक का नाम है the principle of political economy and taxation में तुलनात्मक लागत के सिद्धांत का वैज्ञानिक एवं क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुतिकरण किया। रिकार्डो का यह सिद्धांत मूल्य के श्रम सिद्धांत पर आधारित है। देखिए छात्रों, मूल्य के श्रम सिद्धांत का मतलब यह क्या है? मूल्य के श्रम सिद्धांत का मतलब यह होता है कि किसी वस्तु के उत्पादन में जितना श्रम लगता है उतना ही उस वस्तु का मूल्य होना चाहिए। कहने का मतलब किसी वस्तु का मूल्य उसके लगने वाले श्रम से निर्धारित होगा। यदि किसी वस्तु के उत्पादन में अधिक श्रम लगेगा तो उस वस्तु का मूल्य भी अधिक होगा, और उस वस्तु के उत्पादन में यदि कम श्रम लगता है तो वस्तु का मूल्य भी कम होगा। तो यहाँ रिकार्डो ने अपने सिद्धांत पर सबसे अधिक जो बल दिया है वो श्रम के मूल्य सिद्धांत पर दिया है। इस सिद्धांत के अनुसार वस्तु का मूल्य उस वस्तु में निहित श्रम की मात्रा द्वारा निर्धारित होता है। रिकार्डो का मानना था कि दो देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर श्रम की अगतिशीलता के कारण दो देशों के मूल्य की प्रवृत्ति समान नहीं होती। रिकार्डो मानते हैं कि दो देशों के मध्य श्रम अगतिशील है। पिछले वीडियो में मैंने भी आपको स्पष्ट किया था कि श्रम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगतिशील क्यों होता है। उसमें भौगोलिक बाधाएं होती हैं, उसमें सामाजिक बाधाएं होती हैं, उसमें भाषा संबंधी बाधाएं होती हैं। कुछ इस तरह के कारण होते हैं जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर श्रम अगतिशील होता है, और उस अगतिशीलता के कारण ही दो वस्तुओं के मूल्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर समान नहीं होते हैं। अर्थात यहाँ हम ये समझ सकते हैं कि जिस वस्तु का उत्पादन जो देश जितनी अधिक विशिष्टता से करेगा वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उतना ही अधिक लाभ प्राप्त करेगा। छात्रों, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जब श्रम का मूल्य दो देशों के स्तर पर अलग-अलग होता है तो उससे विशिष्टीकरण की प्रवृत्ति जन्म लेती है। जो देश किसी वस्तु को उत्पादित करने में विशिष्टता को प्राप्त करते हुए लागत को कम करता है तो उस देश में वो वस्तु तुलनात्मक रूप से कम लागत पर उत्पादित होती है और उसके लाभ दोनों देशों को मिलने चाहिए। तो यहाँ रिकार्डो के सिद्धांत में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य कारण जो माना गया है वो तुलनात्मक लागत के अंतर को माना गया है। कोई भी देश उन वस्तुओं के उत्पादन में विशिष्टीकरण प्राप्त करता है जिसमें तुलनात्मक लागत का अंतर होगा। तो यहाँ छात्रों, तुलनात्मक लागत के अंतर से मतलब यह है कि एक देश किसी वस्तु को उत्पादन में ज्यादा लागत वहन करता है, दूसरा देश उस वस्तु के उत्पादन में कम लागत वहन करता है। वो उसकी विशेषता के ऊपर निर्भर करता है। जैसे आपने सामान्य स्थितियों में देखा होगा कि हम अपने क्षेत्र के हिसाब से भी देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी वस्तुएं होती हैं जो अलग-अलग क्षेत्रों में विशिष्टता के कारण प्रचलित होती हैं। जैसे राजस्थान की जब हम बात करते हैं तो बीकानेरी भुजिया की बात होती है, तो बीकानेरी भुजिया वहां की भौगोलिक विशेषता के कारण बीकानेर में प्रसिद्ध है। इसी प्रकार और भी बहुत सारी ऐसी वस्तुएं होती है जो विशिष्टता के कारण उस क्षेत्र में उत्पादित की जाती हैं। तो जो क्षेत्र जिस वस्तु के उत्पादन में विशिष्टता को प्राप्त करता है वो वस्तु लागत की दृष्टि से, या यूं कहें कि उसमें श्रम जो निर्धारित होता है या श्रम उसमें लगाया जाता है वो कम लगता है, और श्रम जब कम लगता है तो उस वस्तु का जो मूल्य होता है वो कम हो जाता है। तो यहाँ तुलनात्मक लागत का अंतर होगा। संक्षेप में कहा जा सकता है कि एक देश उस वस्तु का निर्यात करेगा जिसके उत्पादन में तुलनात्मक लाभ प्राप्त हैं, जबकि वस्तु का आयात करेगा जिसमें तुलनात्मक हानि प्राप्त है। तो छात्रों, यहाँ इस जो डेविड रिकार्डो का तुलनात्मक या सापेक्ष लागत सिद्धांत है, इसके मुख्य आधार स्तंभ यहाँ बनते हैं श्रम का मूल्य सिद्धांत और तुलनात्मक लागत का अंतर। निष्कर्ष तौर पर हम ये कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्यों करना चाहिए या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लाभ क्यों मिलने चाहिए, इसके पीछे जो कारण निकल कर आ रहे हैं वो यही है कि एक वस्तु से दूसरी वस्तु के उत्पादन में या दो देशों के संबंध में जो वस्तु उत्पादित की जा रही है उसमें तुलनात्मक लागत का अंतर होगा। हम यहाँ थोड़ा जो एडम स्मिथ का निरपेक्ष लागत सिद्धांत है उसको भी क्रिटिसाइज कर सकते हैं। एडम स्मिथ ने जो अपना सिद्धांत बेसिक तौर पर दिया है उसमें उन्होंने ये बात कही है कि दो देशों में लागत का जो अंतर है वो समान होता है। निरपेक्ष का मतलब है उसने श्रम शक्ति को एक जैसा मान लिया, लेकिन रिकार्डो कहता है कि दो देशों में श्रम शक्ति एक जैसी नहीं हो सकती, श्रम शक्ति दो देशों में अलग-अलग होती है, जिसके कारण वहां सापेक्ष लागत का अंतर बनता है, ना कि निरपेक्ष लागत का अंतर बनता है। इसलिए डेविड रिकार्डो का जो सिद्धांत है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का, वो ज़्यादा सार्थक और वैज्ञानिक माना गया है। आगे जाकर डेविड रिकार्डो अपने सिद्धांत को प्रस्तुत करने के लिए कुछ मान्यताओं का सहारा लेते हैं और उन मान्यताओं के आधार पर इस सिद्धांत को डेविड रिकार्डो ने विकसित किया है। हम उन मान्यताओं पर यहाँ गौर करेंगे तो पहली मान्यता उन्होंने ली है, श्रम उत्पादन का एकमात्र साधन है तथा अन्य साधनों को श्रम में ही समाहित मान लिया गया है। डेविड रिकार्डो ये कहता है कि उत्पादन में या किसी वस्तु के उत्पादन में श्रम ही लगता है, ये व्यवहारिक नहीं है। आधुनिक परिप्रेक्ष्य में यदि अपन बात करेंगे तो उन्होंने इस मान्यता को माना है, लेकिन व्यवहारिक नहीं है, क्योंकि उत्पादन के साधन श्रम में ही समाहित है, या यूँ कहें कि श्रम उत्पादन के साधन जो होते हैं वो श्रम के साथ साथ अलग अलग होता है। ये हम श्रम की बात कर सकते हैं, पूंजी की बात कर सकते हैं, इसके साथ हम भूमि की बात कर सकते हैं, उद्यमी की बात कर सकते हैं, लेकिन डेविड रिकार्डो ऐसा मानता है कि ये उत्पादन के जो साधन है वो श्रम में ही समाहित हैं और किसी वस्तु के उत्पादन में जितना अधिक श्रम लगेगा उसका मूल्य उतना ही अधिक होगा, क्योंकि पहले भी तर्क दिया जा चुका है कि डेविड रिकार्डो का जो सिद्धांत है वो श्रम के लागत या श्रम विभाजन की जो बात की गई है या श्रम का जो मूल्य निर्धारित किया गया है, श्रम का मूल्य सिद्धांत जो निर्धारित किया गया है, उसके आधार पर सिद्धांत चलता है। दूसरी मान्यता इन्होंने ली है, समस्त श्रम की इकाइयाँ समरूप होती हैं। मतलब यहाँ श्रम को डेविड रिकार्डो ने होमोजीनियस किया है, एक रूप माना है, समरूप माना है, जबकि वास्तविक तौर पर यदि अपन आगे जाकर आधुनिक मॉडल को जब पढ़ेंगे तो आधुनिक मॉडल में श्रम की इकाइयों को समरूप नहीं माना गया और ये सार्थक भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि श्रम एक रूप या समरूप नहीं हो सकता। कुछ कुशल श्रम होता है, कुछ अर्धकुशल श्रम होता है, कुछ अकुशल श्रम होता है, लेकिन रिकार्डो ने अपने सिद्धांत को विकसित करने के करने के लिए श्रम को समरूप इकाई के तौर पर मान लिया गया है। तीसरी मान्यता पर हम चर्चा करें यहाँ पर तो व्यापार करने वाले केवल दो ही देश हैं जिनमें दो वस्तुओं का विनिमय होता है, अर्थात रिकार्डो का सिद्धांत दो देश व दो वस्तु के सरल मॉडल पर आधारित है। देखिए छात्रों, यहाँ दो बाई दो बाई एक, two multiply two multiply one, इस मॉडल को लेकर आपकी मान्यताओं में जो स्लाइड चल रही है उसमें भी आपको लिखा गया है, आप उसको थोड़ा गौर से देखिएगा। स्लाइड पे सीधा लिखा गया है कि दो गुणा दो गुणा एक के मॉडल पर डेविड रिकार्डो का मॉडल आधारित है। इसका मतलब स्पष्ट यहाँ ये होता है कि दो देश दो वस्तु उत्पादन का एकमात्र साधन श्रम, इस मान्यता को लेकर डेविड रिकार्डो अपना कंसेप्ट आगे बढ़ाता है। दो देश दो वस्तु, देश दो होंगे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में, दो ही वस्तुओं का आदान प्रदान होगा, आयात निर्यात होगा, और उन दो वस्तुओं को उत्पादित करने का एकमात्र साधन क्या माना रिकार्डो ने? श्रम को मान लिया है। इसके बाद अगली मान्यता यदि हम करें दोनों ही देशों में दोनों वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है। दोनों ही देशों में दोनों वस्तुओं का उत्पादन किया जाएगा तो उससे तुलनात्मक लागत का अंतर होगा। जब एक देश में दो वस्तुओं का एक साथ उत्पादन होगा तो एक वस्तु तुलनात्मक रूप से ज़्यादा कीमत पर उत्पादित होगी या ज़्यादा लागत पर उत्पादित होगी और दूसरी वस्तु तुलनात्मक रूप से कम लागत पर उत्पादित होगी। तो जो देश जिस वस्तु को कम लागत पर उत्पादित कर रहा है, उस वस्तु के उत्पादन में वो देश विशिष्टता को प्राप्त कर रहा है और जिस वस्तु को ज़्यादा लागत में उत्पादित कर रहा है, उस वस्तु के संदर्भ में वो गैर विशिष्टता को प्राप्त कर रहा है। तो यह कहने का मतलब यह है कि कोई भी देश अपने देश में उस वस्तु का उत्पादन करेगा जो तुलनात्मक रूप से कम लागत पर उत्पादित होगा। जैसा कि एडम स्मिथ के मॉडल में भी बात बड़ी प्राथमिकता के साथ ली गई थी और उसमें बताया गया था कि कोई भी विवेकशील उपभोक्ता या उत्पादक उन वस्तुओं को बाज़ार से क्रय करे या यूँ कह सकते हैं कि उन वस्तुओं को अपने घर पर निर्माण नहीं करे, अपने घर में नहीं बनाए, जो बाज़ार कीमत पर उसे सस्ती मिल रही हैं। तो जो बाज़ार में जाकर वस्तुएँ सस्ती मिलती हैं, उन वस्तुओं का निर्माण अपने घर में नहीं करना चाहिए। तो रिकॉर्डो भी उसी मान्यता को आगे बढ़ा रहा है यहाँ पर और वो कह रहा है कि हम अपने देश में दो वस्तुओं को बनाएँ और उनमें लागत अंतर को स्पष्ट करेंगे कि एक वस्तु तुलनात्मक रूप से ज़्यादा लागत पर उत्पादित की जाएगी, दूसरी वस्तु तुलनात्मक रूप से कम लागत पर निर्धारित की जाएगी। इसके अलावा अगली जो मान्यता पर उन्होंने बात की है वो है उत्पादन के साधन देश के भीतर पूर्ण रूप से गतिशील हैं, परंतु दो देशों के मध्य उत्पादन के साधन पूर्ण रूप से अगतिशील हैं। कहने का मतलब यह है कि साधनों की गतिशीलता पर जो रिकॉर्डो ने बल दिया है, वो साधन श्रम, भूमि, पूंजी जो भी है, वो साधन एक देश की भौगोलिक सीमाओं के अंतर्गत तो गतिशील होंगे, लेकिन दो देशों के मध्य अगतिशील होंगे। दो देशों के मध्य जो अगतिशीलता की जो बात की गई है, उसमें रिकॉर्डो ये कहता है कि यहाँ जो श्रम, भूमि भूमि, पूंजी है, वो दूसरे देश में नहीं जा सकता, क्योंकि वहाँ भौगोलिक बाधाएँ हैं, सांस्कृतिक बाधाएँ हैं, सामाजिक बाधाएँ हैं, या यूँ कह सकते हैं कि भाषा संबंधी बाधाएँ हैं, बाज़ार की दिशाएँ हैं। ये सारी दिशाएँ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर श्रम की गतिशीलता को रोकती हैं या उन साधनों को अगतिशील बनाती हैं। और जब एक देश का श्रम या उत्पादन का साधन दूसरे देश में गतिशील नहीं होगा तो निश्चित तौर पर श्रम का मूल्य सिद्धांत यह स्पष्ट करता है कि दो देशों में उत्पादित की जाने वाली वस्तुओं के संदर्भ में तुलनात्मक लागत का अंतर स्पष्ट हो जाएगा। अगली मान्यता पर हम चर्चा करें यहाँ पर छात्रों, दोनों देशों में वस्तु विनिमय होता है, अर्थात मुद्रा के अस्तित्व को नकारा गया है। देखिए, क्लासिकल मॉडल में विशेष तौर पर यह बात की जाती है, केवल वस्तु विनिमय प्रणाली को ही अपनाया जाता है। वस्तु विनिमय का मतलब होता है किसी काम के बदले वस्तु या वस्तु के बदले वस्तु का लेन देन करना। जबकि आगे जाकर मॉडल जो हम मॉडर्न मॉडल पढ़ेंगे या आधुनिक जो मॉडल पढ़ेंगे, उसमें इस बात को स्वीकार किया गया है कि वस्तु विनिमय के साथ साथ मुद्रा विनिमय को एक्सेप्ट किया जाएगा, जबकि यहाँ उसकी उपेक्षा की गई है। तो कंप्लीट से वस्तु के बदले वस्तु का लेन देन ही व्यापार है। आयात और निर्यात की जो प्रक्रिया है, निर्यात में हम वस्तुओं को प्राप्त करते हैं और आयात में हम वस्तुओं को प्राप्त करते हैं और निर्यात में हम वस्तुओं को दूसरे देशों को देते हैं। तो यहाँ एक वस्तु जो विशिष्टीकरण को हम प्राप्त करेंगे, उस वस्तु का उत्पादन पूरे साधनों के साथ हम, हमें करना है और दूसरी वस्तु का उत्पादन दूसरे देश को करना है और उसके बाद फिर हम विनिमय करते हैं। तो इस प्रकार की प्रक्रिया को वस्तु विनिमय प्रक्रिया के तहत ये अपने मॉडल में शामिल करता है। तो छात्रों, यहाँ अगली जो मान्यता इन्होंने ली है वो ये इस प्रकार से दोनों देशों में वस्तुओं का उत्पादन उत्पत्ति की क्षमता नियम के अंतर्गत होता है। देखिए, माइक्रो इकोनॉमिक्स का जब कंसेप्ट हम पढ़ते हैं बेसिक तौर पर, तो उसमें तीन प्रकार के हम लाज पढ़ते हैं, increase production law, equal production law और डिमिनिशिंग प्रोडक्शन लॉ। तो जो डिमिनिशिंग प्रोडक्शन लॉ है, ह्रासमान उत्पत्ति का नियम है, वो ये कहता है कि जिस अनुपात में आप साधन को प्रोडक्शन में लगाते हैं उससे कम स्तर पर आपको उत्पादन मिलेगा। जबकि जो इंक्रीज प्रोडक्शन लॉ है वो ये कहता है कि जितना आप साधन को लगाएँगे उससे ज्यादा प्रोडक्शन आपको मिलेगा। और इक्वल प्रोडक्शन लॉ ये कहता है कि जिस अनुपात में आप साधन को लगा रहे हैं उतना ही आपको प्रोडक्शन मिलेगा। तो रिकार्डो ने अपने बेसिकली मॉडल में जो अजम्पशंस लिया है यहाँ पर, वो ये कहते हैं कि हम यहाँ समता नियम की पालना करते हैं, समता नियम को फॉलो करते हैं, इसलिए हम जिस अनुपात में साधन को लगाएँगे या श्रम को लगाएँगे उस अनुपात में ही हमें क्या मिलेगा, उत्पादन मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट अजम्पशंस की जब हम बात करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ इस सिद्धांत, इस मान्यता पर आधारित माना है उन्होंने कि दोनों देशों में उत्पादन के साधनों को पूर्ण रोजगार प्राप्त है। देखिए, क्लासिकल इकोनॉमिस्टों की जो बेसिकली हम अजम्पशंस की यहाँ बात करते हैं तो यहाँ फुल एम्प्लॉयमेंट की बात की जाती है, या इम्परफेक्ट एम्प्लॉयमेंट की जब हम बात करते हैं तो फिर कीन्स का थियरी या मॉडर्न इकोनॉमिस्ट उस पर चर्चा करते हैं, जबकि रिकार्डो जो है वो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट है, तो हमेशा ये पूर्ण रोजगार की बात करता है। लेकिन ये मान्यता जो रिकार्डो की पूर्ण रोजगार की मान्यता जो इसने ली है उसको यदि हम यहाँ मानते हैं तो ये थोड़ा आगे जाकर कंसेप्ट में फिर अपूर्णता आ जाती है, क्योंकि वर्तमान परिप्रेक्ष्य में यदि हम देखें तो सभी इकोनॉमी फुल एम्प्लॉयमेंट में नहीं होती है, इकोनॉमियों के बीच में अपूर्ण रोजगार की दशाएँ पाई जाती हैं, ऐसा प्रबलता के साथ जेएम कीन्स कहता है। तो जेएम कीन्स की जो बात है यह ज्यादा सार्थक है, लेकिन रिकार्डो का सिद्धांत हम पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि डेविड रिकार्डो ने अपने सिद्धांत के अंदर पूर्ण रोजगार की मान्यता को लिया है। देखिए छात्रों, इसके बाद यदि हम आगे अगली अजम्पशन पर बात करेंगे यहाँ पर, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं है, मतलब रेस्ट्रिकेशंस को स्वीकार नहीं करता है। जो इंटरनेशनल ट्रेड मॉडल जो है बन रहा है डेविड रिकार्डो का, वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के रेस्ट्रिकेशंस को स्वीकार नहीं कर सकता। आप टैरिफ, कोटा या अन्य प्रकार के किसी प्रतिबंध से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बाधित करें वो ठीक नहीं है, क्योंकि ये जो अप्रोच है, चाहे हम एडम स्मिथ की बात कर लें, डेविड रिकार्डो की बात कर लें, जे एस मिल की प्रतिपूरक मांग सिद्धांत की बात कर लें, ये अप्रोच वणिकवाद और संरक्षणवाद वणिकवाद, मर्चेंटिज्म और जो प्रोटेक्टिज्म है, इन दोनों के खिलाफ फ्री ट्रेड कंसेप्ट के तौर पर आया, स्वतंत्र व्यापार की नीति के तौर पर आया और दो देशों के बीच में व्यापार करने में किसी प्रकार का रोक टोक नहीं हो सकता, प्रतिबंध नहीं हो सकता। वर्तमान में बहुत सारे प्रतिबंध हैं, कोटा के द्वारा लगाया जा सकता है, टैरिफ के द्वारा लगाए जा सकते हैं या अन्य प्रकार के प्रतिबंध हो सकते हैं, लेकिन डेविड रिकार्डो अपने मॉडल के अंदर इस प्रकार के कंसेप्ट को शामिल नहीं करता है। इसके अलावा यदि हम बात करें यहाँ पर कि डेविड रिकार्डो परिवहन लागत जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है उसको शामिल नहीं करता है। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का मतलब क्या होता है, जब एक वस्तु एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है तो उसमें परिवहन लागत आती है। ये तो सामान्य घटना है कि जब कोई भी वस्तु का जिस भी स्थान पर उत्पादित होती है और उसको दूसरे स्थान पर भेजा जाता है तो उसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होती है। लेकिन डेविड रिकार्डो ये नहीं मानता, यदि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को अपन ने यहाँ शामिल कर लिया तो निश्चित तौर पर दो देशों के बीच में लागत का जो अंतर है वो खत्म हो जाएगा या वो अंतर बढ़ जाएगा ऐसी स्थिति में। इसलिए डेविड रिकार्डो जो है अपने मॉडल में परिवहन लागत को शामिल नहीं करता है। इसके अलावा दोनों देशों में स्थायी साम्य की स्थिति पाई जाती है या व्यापार चक्रों का अभाव है। स्थायी साम्य की स्थिति पाई जाती है, इसका मतलब इकोनॉमी को एक निश्चित पॉइंट ऑफ टाइम पर वो इक्विलिब्रियम करता है, साम्य को स्थापित करता है और वो उसे असंतुलन की ओर जाने से रोकता है। जबकि व्यापार चक्रों में क्या होता है, व्यापार चक्रों में क्या होता है कि एक पॉइंट ऑफ टाइम पर जब इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम को प्राप्त करती है तो जब दूसरा फोर्स उस पर काम करता है या दूसरा बल उस पर दबाव लगाता है तो ऐसी स्थिति में उसका जो संतुलन का कोई बिंदु बनता है वो डाइवर्ट हो जाता है, विवर्तित हो जाता है। तो उस विवर्तन को डेविड रिकार्डो अपने कंसेप्ट में स्वीकार नहीं करता। तो छात्रों, यहाँ लगभग 10-12 मान्यताओं के साथ ये मॉडल उन्होंने शुरू किया है और इस मॉडल को प्राप्त करने के बाद वो अपने इस मॉडल की व्याख्या करता है। और व्याख्या में जैसा कि मान्यता भी में हमने चर्चा की है कि दो देश दो वस्तु और एक साधन की बात करेगा वो, दो देशों के बीच में इस कंसेप्ट को अप्लाई करना है, दो साधन होंगे, दो वस्तुएं होंगी, आप जैसे जूट कपास भी ले सकते हैं। अगली स्लाइड में आपको ये बताया भी गया है, मॉडल के द्वारा टे, टेबल बना के बताया गया है कि आप यहाँ इस कंसेप्ट से इसको समझ भी सकते हैं कि दो देश दो वस्तु और एक साधन से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होगा। देखिए छात्रों, यहाँ अगले वीडियो में मैं आपको सिद्धांत की व्याख्या करूंगा और उसमें बताया जाएगा आपको कि किस तरीके से दो बाई दो बाई एक के मॉडल को स्वीकार करते हुए डेविड रिकार्डो अपने सिद्धांत को आगे बढ़ाता है और उसके बाद इस सिद्धांत की आलोचनाएं क्या हैं, इस सिद्धांत में प्रबलता के साथ क्या कमियां रह गई हैं जिसकी वजह से हेक्सर ऑलिन का जो आधुनिक सिद्धांत है वो विकसित हुआ। तो आज की वीडियो में हम केवल इतनी ही बात करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आपको नेक्स्ट स्लाइड के माध्यम से आगे का जो घटनाक्रम है वो बताया जाएगा। Thank you.